जेहिन दोस्तो दोस्तो अगर आप लोग एतुए ट्रेनिंग कर रहे है फिर चाहिओ पीडी-पीटी से हो या पीजी पीडी से तो दोस्तो आप के लिए एक B.O.P.P.T. के तरफ से बोर्ड आप प्रेक्टिकल ट्रेनिग के तरफ से एक नया इंग पॉर्टेंट नोटिफिके प्रेशन आया है दोस्तों उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको एपनेट्शिप की अपडेट्स मिलती रहें दोस्तों अगर आपको एपनेट्शिप रिगार्डिंग किसी भी तरह का प्रोब्लम है जैसे की लोकडाउन में हमारा एटेंडेंस छूट गया इस टाइफेड नहीं आ रहा है हम लोग ट्रेनिंग के लिए अपलाई किये हैं अभी तक एप्रूब नहीं हुआ है ट्रेनिंग कब तक मिलेगा किसी भी तरह का दोस्तों प्रोब्लम में आपको एपनेट्शिप रिगार्डिंग तो कमेंट करके जरूर पूछे मैं आपका सवाल का जवाब देने का कोशिस करूँगा दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पार हुए यह जो नुटिफिकेशन वो वू बीओ टि BORDER प्रेक्टिकल ट्रेनिंग के तरफ से दो साथ 2020 को आया था दो जुलाई 2020 को आया था दोस्तो दोस्तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं ये नोटिफिकेशन में निखा हुआ है submission of claim bills by establishment within 30 days of completion of each quarter दोस्तो मैं आपको short में बताता हूँ कि ये नोटिफिकेशन में निखा क्या है दोस्तो अगर आपको ये नोटिफिकेशन पढ़ना है तो BOPT के website से आप डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ सकते हैं दोस्तो ये जो नोटिफिकेशन है उसमें बताया गया है कि बहुत से student का दोस्तो जो stipend लोग डाउन के कारण अभी तक पहसा हुआ है दोस्तो जो लोकडाउन था वो मार्च के आखरी हफता से लेकर मैं तक था दोस्तो और इसके बाद जो है अपरेंटिशिप चालू किया था दोस्तो तो दोस्तो इसके बीच में किसी भी तरह का को स्टाइपेश्ट को नहीं दिया गया था तो दोस्तो इस बीच स्टेन्ट को काफी प्रोब्लम वआ था बहुत से लोग ऐपरेंटिशिप ट्रेनिग नहीं कर पाये थे वो लोह का एटेंडेंटेंश शूट गया था बहुत तरह का प्रोब्लम आ रहा था दोस्तों दोस्तों इसी को देखते वे अभी तक स्टाइफेंड किसी लड़के को नहीं दिया गया था तो दोस्तों अब डियोपीटी एक नोटिफिकेशन निकाला है उसमें निखाय कि दोस्तों 30 दिन के अंधर जो भी स्टाइफेंड है जितना केंडिट लोका छोटावा है उसको जो है दोस्तों दिया जाएगा इसलिए दोस्तों आप का जो स्टाइफेंड है आप क्लेम कर सकते हैं और जल्द से जल्द मंगा सकते हैं दोस्तों दोस्तों हर एक स्ट्वेंड का कम से कम थ्री मन्द का स्टाइफेंड अभी तक फसावा है दोस्तों इस notification में यही कहा गया है कि आपका जो stipend है आप जल्द से जल्द claim करें और अपना stipend को ले दोस्तों इसमें दोस्तों 30 दिन का time दिया गया है अगर आप लोग claim नहीं करते हैं 30 दिन के अंदर तो कुछ problem आ सकता है तो दोस्तों comment करके जरूर बताएं आप कि आपका ज टाइप एंड अभी तक आया है कि नहीं तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई